Hello students, स्वागत है आपका Pie Classes by Sachin Malik में। आज का टॉपिक Class 8 के लिए वर्कशीट नंबर 36। इसका टॉपिक है मल्टीप्लिकेशन ऑफ Algebric Expression. देखो, पिछली वर्कशीट में हमने Algebric Expression को ऐड करना और सब्ट्रैक्ट करना सीखा था। आज हम मल्टीप्लिकेशन सीखेंगे। देखो, हम नॉर्मल नंबर का मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं। मान लो हमने 10 पेन खरीदे और एक पेन की अगर कीमत फाइव रुपीज़ है तो टेन पेन की कैसे होती थी, तो टेन इंटू में फाइव मल्टीप्लाई कर लेते थे, फिफ्टी आ गया हमारे पास, फिफ्टी रुपीज़। अब क्योंकि ये दोनों नंबर हैं तो हमने ईजिली मल्टीप्लाई कर लिया, लेकिन Algebric Expression में ऐसा नहीं है। जैसे हमने यहाँ टेन पेन खरीदे और एक पेन की कीमत फाइव रुपीज़ न कह के पी रुपीज़ कर दिया, तो टेन को पी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा टेन पी, क्योंकि ये हमारा कांस्टेंट है और ये हमारा वेरिएबल है। कांस्टेंट और वेरिएबल आपस में जब मल्टीप्लाई होंगे तो इसी टाइप से अलग-अलग लिखा जाएगा, ठीक है। यानी सेम सेम अगर नंबर है तो नंबर से मल्टीप्लाई होगा, सेम वेरिएबल सेम वेरिएबल से मल्टीप्लाई होता है। अगर वेरिएबल भी डिफरेंट होंगे तो भी उनको अलग-अलग ही लिखेंगे। जैसे यहाँ पर एक्स किलोमीटर है और ए, उसका जो फेयर है पर किलोमीटर वो वाई रुपीज़ है, तो एक्स को वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स वाई आ जाएगा ओनली, क्योंकि दोनों अलग-अलग वेरिएबल हैं। इसी टाइप से थ्री को आर से मल्टीप्लाई करा, थ्री are आ गया। इसी टाइप से one by two B H को मल्टीप्लाई करा, वन बाई टू बी एच ही आ जाएगा, क्योंकि ये नंबर है, ये भी वेरिएबल है और ये भी वेरिएबल है, ठीक है। इसी टाइप से अब यहाँ देखो करके दिखाया, ये सब आप पढ़ लेना, इसमें कुछ नहीं है। अगर एल को एल माइनस फोर से मल्टीप्लाई करूँगा तो इसको जब अंदर मल्टीप्लाई करेंगे पहले एल की एल से करेंगे, क्योंकि सेम वेरिएबल है। देखो जब सेम वेरिएबल मल्टीप्लाई हुआ, एल एल ये सेम वेरिएबल है, तो एल की पावर टू, पावर जुड़ जाती है, इसकी वन पावर है, इसकी वन पावर है, तो वन प्लस वन टू हो गई, ये ध्यान रख लेना। ये, ये कब होगा, जब सेम वेरिएबल मल्टीप्लाई होगा। देखो जब डिफरेंट वेरिएबल मल्टीप्लाई हो रहे थे तो उनको हमने अलग अलग लिखा है। Now minus तो बीच में है ही, फोर की जब एल से मल्टीप्लाई होगी तो फोर एल आ जाएगा। तो इस टाइप से भी हमारा मल्टीप्लिकेशन होता है। चलिए आगे देखते हैं क्या दे रखा है। अभी देखो क्वेश्चन समझा रखे हैं इन्होंने। क्या कहता है क्वेश्चन, कहता है we went for a picnic and we had bought P K Gs apple, यानी पी के जी एप्पल, और रेट क्या है इसके, टी है, एक के जी का टी, तो टोटल रेट क्या हो जाएगा, पी इंटू में टी, ठीक है। आगे देखो पी इंटू में टी आ गया। आगे कहता है initially amount we paid, P into T आ गया। आगे कहता है if the shopkeeper had reduce rate by six पर के जी, ठीक है, सिक्स पर के जी अगर वो रिड्यूस कर देता है rate, we would have bought two K G apple more. अगर वो छः रुपये एक किलो पे कम कर देता है तो हम क्या करेंगे, दो किलो एप्पल और ख़रीद लेंगे। देखो बेट इसमें एक गड़बड़ इन्होंने कर रखी है कि रेट पर केजी ये है, तो जो ये जो इन्होंने करा ना यहाँ ये गलत कर दिया बेटे। रेट पर केजी है टी, तो ये टी माइनस सिक्स होना चाहिए, इसी में से तो रेट कम हुआ है। और ये अमाउंट था पी के जी, तो पी के जी हमें पी प्लस टू, दो के जी हम एप्पल और ख़रीद लें, अब रेट होएगा ये, ठीक है। तो ये जो इन्होंने बना रखा है ये गलत बना रखा है, पी में से सिक्स माइनस करा है, पी में से सिक्स माइनस नहीं होगा क्योंकि रेट सिक्स पर के जी कम हुआ है तो रेट में से कम होगा। तो अब इसको मल्टीप्लाई करें, देखो पी की टी से मल्टीप्लाई हो गई पी टी, फिर पी की सिक्स से मल्टीप्लाई हो गई माइनस के सिक्स पी, अब ऐसी टू की टी से मल्टीप्लाई हो गई टू टी प्लस के, और टू की माइनस के सिक्स से हो जाएगी माइनस ट्वेल्व। तो दिस इज़ द आंसर. तो बेटा ये चीज़ ध्यान रखना आप। नाउ नेक्स्ट कहता the width of the cuboid, ठीक है, क्यूबॉइड की जो है विड्थ दे रखी है, कैसे, three centimetre less than its length and height is five centimetre than its length. यानी अगर लेंथ को हम मान लें, देखो लेंथ को हमने एल मान लिया, ठीक है, तो ब्रेड्थ यानी विड्थ क्या हो जाएगी थ्री सेंटीमीटर लेस, तो एल में से तीन घटा दिया, और हाइट क्या हो जाएगी फाइव सेंटीमीटर लेस, तो ये हो गया। फाइंड द वॉल्यूम, वॉल्यूम क्या होता है एल बी एच, यानी इन तीनों को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, लेंथ ब्रेड्थ एंड हाइट तीनों को मल्टीप्लाई कर दो, L, L minus three, L minus five. पहले इस एल एल को अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, एल की एल से हुई तो एल स्क्वायर और एल की माइनस थ्री से हुई तो माइनस थ्री एल, तो ये हो गया। पहले हमने इन दोनों को मल्टीप्लाई करा, ये वैल्यू आ गई हम हमारे पास। अब इनको करेंगे, देखो पहले इस एल की हम करेंगे एल स्क्वायर से, तो यहाँ पर टू पावर, यहाँ पर वन पावर, तो एल की पावर क्या आ गया थ्री। अब इस एल की माइनस के थ्री एल से, तो माइनस के थ्री एल स्क्वायर, जब एल की एल से मल्टीप्लाई हुई, अब माइनस फाइव से करो तो माइनस के five L square, minus five की हमने किससे करी एल स्क्वायर से, और माइनस फाइव की माइनस के थ्री एल से करेंगे तो माइनस माइनस हो गया प्लस, ये हो जाएगा फिफ्टीन एल। अब देखो इसमें एल क्यूब जब हम ऐड करते हैं तो ये दोनों सेम एक जैसे हैं ना, ये भी एल स्क्वायर वाला है, ये भी एल स्क्वायर वाला है, इसका कोफिशिएंट माइनस थ्री, इसका माइनस फाइव, तो माइनस थ्री और माइनस फाइव क्या हो गया माइनस के एट एल स्क्वायर और प्लस के फिफ्टीन एल। तो दिस इज द आंसर, इतने सेंटीमीटर क्यूब। सेंटीमीटर क्यूब क्यों लगाया है, क्योंकि हमें वॉल्यूम निकालना है, ठीक है। तो इस तरह से हमारे दोनों क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। बस अब सिंपली आपसे मल्टीप्लिकेशन करवाई जा रही है कि मल्टीप्लाई करो भाई इनको। तो अब हम इसमें देखो क्या करेंगे, एक दो क्वेश्चन मैं करके दिखा देता हूँ, बाकी अपने आप करना आप। ये मान लो मैंने फर्स्ट करा, तो पहले क्या करेंगे, पहले नाइन की मल्टीप्लाई कर लो इस ब्रैकेट में, ठीक है। तो नाइन की जब वाई से करेंगे तो नाइन वाई बन गया, और प्लस वन से करेंगे तो प्लस के नाइन बन गया, तो ये पहला ब्रैकेट बन गया। और दूसरा ब्रैकेट क्या है, एक्स प्लस टू। अब इससे आगे पहले एक्स की नाइन वाई से, तो क्या बन जाएगा नाइन एक्स वाई, अब इस एक्स की नाइन से प्लस के नाइन एक्स। बेटा साइन ज़रूर ध्यान रखना, जब एक जैसे चिन्ह यानी प्लस को मल्टीप्लाई प्लस से करते हैं या माइनस को मल्टीप्लाई माइनस से करते हैं तो हमेशा प्लस का ही साइन आता है। और जब डिफरेंट साइन यानी प्लस को मल्टीप्लाई माइनस से करोगे या माइनस को मल्टीप्लाई प्लस से करोगे तब माइनस साइन आता है। तो इसमें तो कहीं माइनस साइन नहीं, सारे प्लस हैं तो प्लस ही आना सब में। अब टू की करेंगे नाइन वाई से, तो टू की जब नाइन से मल्टीप्लाई हो जाएगी तो एटीन हो जाएगा, एटीन वाई, और टू की फिर नाइन से करेंगे प्लस एटीन आ गया। तो दिस इज़ द आंसर. देखो ये एक्स वाई वाला है, ये एक्स वाला है, ये वाई वाला है, ये विदाउट वेरिएबल, तो सब अलग है, तो दिस इज़ द आंसर. ठीक है, एक मैंने आपको ये बता दिया है। चलो एक हम आपको बता देते हैं, सिक्स बता देते हैं। तो इसमें क्या करना है, एस माइनस थ्री और एस माइनस थ्री, दोनों ही S minus three S minus three है। ये आइडेंटिटी भी होती है, बाद में पढ़ेंगे। पहले एस की हम एस से करेंगे तो इक्वल एस का स्क्वायर, क्योंकि एस और एस आपस में ऐड हो जाएंगी पावर। अब एस की हम किससे करेंगे, थ्री से करेंगे, तो माइनस के थ्री एस, क्योंकि एक प्लस का है एक माइनस का है। ऐसे माइनस के थ्री की पहले वाले से करेंगे तो फिर माइनस के थ्री एस आ गया, माइनस थ्री की माइनस थ्री से करेंगे तो प्लस हो जाएगा और नाइन आ जाएगा। ये दोनों एक जैसे हैं, इनको हम सोल्व कर सकते हैं। S square minus three S minus three S क्या हो गया, माइनस के सिक्स एक्स, और ये हो गया हमारे पास नाइन। तो दिस इज़ द आंसर. चलो एक इसको भी कर लेते हैं हम, पहले एम की और एम प्लस टू की कर लेते हैं मल्टीप्लाई। तो एम स्क्वायर प्लस के टू एम, ये हो गया। एम की जब एम से करी तो एम की इससे करी एम स्क्वायर, एम की टू से करी टू एम, और एन प्लस वन वाला ब्रैकेट हमारे पास है। अब करेंगे, अब एन की इससे कर दो, एम स्क्वायर एन बचा, फिर एम की टू एम से कर दो तो टू एम एन बच आ जाएगा। अब वन से करेंगे तो कोई चेंज आना ही नहीं है। वन की जब एम स्क्वायर से करोगे तो एम स्क्वायर ही बचेगा, वन की जब टू एम से करोगे तो टू एम। देखो सब अलग अलग हैं, कोई भी आपस में ऐड नहीं हो सकता। तो दिस इज़ द आंसर. तो अब ये तीन क्वेश्चन मैंने करके दिखा दिए हैं नाइन में से, बाकी आपको अपने आप करने हैं, अपने आप ट्राई करके, लेकिन करने आपको नौ के नौ क्वेश्चन है अपनी कॉपी में। और फिर क्या करना है, उसकी अच्छी सी पिक खींचनी है और अपने अपने टीचर को व्हाट्सएप पर सेंड कर देनी है। धन्यवाद।